हेलो फ्रेंड वेल्कम टो कम्पीटर लर्निंग चैनल ओन यूट्यूब आज आप एक्सल में सोट उप्शन का उप्योग किस तरह से होता है इसको देखने जा रहे हैं तो आईए देखते हैं कैसे इसमें वर्क किया जाता है सबसे पहले आप अपनी एक्सल की शीट को उपन क करके रखेंगे उसमें आप किसी भी टाइप की कोई भी लिस्ट तैयार कर सकते हैं मैंने एक्जामपल समझाने के लिए आप फर्स्ट नेम लास्ट नेम और सिटी तिन हैडिंग का यूज किया है उसमें कुछ डेटा फिलप किये हैं और उस पर हम सौट उप्शन देखने जा रहे हैं यादर की सौट उप्शन का वर्क क्या होता है सौट उप्शन केवल आपके डेटा को असेंडिंग और डिससेंडिंग और में जमाता है मतलब की सीधे या उल्टे करम में केवल आप अपने डेटा बेस को व्यवस्तित कर सकते हैं तो इसको वर्क करने का तरीका क्या है आईए देखते हैं सबसे पहले आप अपनी लिस्ट को select करेंगे select करने के बाद आप देखेंगे excel में जो आपका home tab है इसमें आपको सबसे top screen पर एक sort and filter word highlight हो रहा है इस पर आप click करेंगे और इसमें आप custom sort पर click करेंगे जिसी आप custom sort option पर click करेंगे आपके पास एक new window open होगी इसमें आपको कुछ option को ध्यान रखते हुए sort करना होगा इसमें सबसे पहले लिखा है sort by sort by का मतलब यहाँ पर होता है कि आपको कौन से field को sort करना है मतलब सही ascending order यह डिस ascending order में आपको database जवाने है जो आपने देखा है इसमें first name last name and city तीनो word दिखाई दे रहे हैं मैं आपको एक चीज़ explain कर देता हूँ इसी window में लिखा है my data has header इस option पर आप देख रहें एक check box से होग उस पर tick लगावा है इस check box पर tick लगे होने से क्या होता है कि आपकी जो header हो है वो आपकी sort नहीं होती केवल आपके database ही sort होते हैं अगर हम इस check box पर यह tick हटा देंगे तो sort by में आपको column A, column B and column C इस तरह से आपको दिखाई देगा तो आप इस option का ध्यान रखेंगे यह option maximum activity रहता है उसके बाद sort by हम एक काम करते है sort by हम first name ले ले लेते हैं ठीके और sort on value रख रहे हैं हम इसमें और order A to Z A to Z order means alphabet में सीधा करम होता है A to Z का इसलिए हम उसे select करते हैं तो इसमें Z to A b select कर सकते हैं तो हम S is Z select करते हैं ascending order के लिए उसके बाद हम ओके पे क्लिक करेंगे जैसी हमने ओके पे क्लिक किया है आप देखेंगे हमारी जो data पहले पहले व्यवस्तित नहीं थे पर sort होने के बाद में हमारी जो data है alphabet A, B, C, D, WISE sequence में जम चुके हैं तो इस तरह से हम sort option का use करते हैं sort option का use हम किसे भी field के लिए कर सकते हैं तो friend आप इस video को देखते वे please try करें और अगर आपको इस video अच्छी लगती है तो please like करें और अपने friend के लिए share करें Thank you for watching computer learning channel on YouTube अच्छी लगते हैं झाल